Everyone, welcome back to our channel KHANDWAL CLASSES। तो बच्चों आज हम जो हमारा फर्स्ट पोएम है, ठीक है, डक, तो उसका क्वेश्चन आंसर इस वीडियो में कंप्लीट स्टडी करेंगे। सो बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट करते हो तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे इस बुक के हर चैप्टर की वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहेगा, ठीक है, और आप जो है इस बुक की अच्छे से स्टडी कर पाओगे, ठीक है। तो लाइक कीजिए इस वीडियो को और अपनी क्लास में साथ में इसे शेयर कीजिए, ओके। सबसे पहले हम इस जो पोइम है इसके क्वेश्चन आंसर देखते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा, what kind of feathers does a duck have, ठीक है, डक के पास किस टाइप के जो फेदर्स हैं, ओके। तो इसका आंसर है बच्चों, a duck has oily feathers, ठीक है, डक के पास जो फेदर्स होते हैं वो ऑयली होते हैं, ठीक है ना। तो ये आंसर आप राइट कर लो, ओके। नेक्स्ट देखते हैं question number two. Question number two है आपका, what, where does a duck find food for itself. Duck जो होती है अपने लिए फूड कहाँ से फाइंड करती है, ठीक है ना, ठीक है। तो इसका आंसर है अंडर द वाटर, ठीक है, अंडर द वाटर यानी कि पानी के नीचे जो है वो डाइव करती है और वहाँ से अपना फूड सर्च करती है, ठीक है। सिंपल सिंपल आंसर मैंने आपके लिए यहाँ पर राइट किए हैं, आप इनको ईजिली लर्न कर सकते हो। नेक्स्ट जो क्वेश्चन थर्ड है वो है आपका, what has been said to be a proven fact, मतलब किसको हम एक प्रूवन फैक्ट कहते हैं, ठीक है। तो because oil and water does not mix, मतलब ऑयल और वाटर जो होते हैं मिक्स नहीं होते हैं। तो ये आपका क्वेश्चन थर्ड का आंसर है, ठीक है, because oil and water does not mix. Next देखते हैं क्वेश्चन फोर्थ जो कि आपके स्क्रीन पे है, what does a duck every day. एक मिनट इसका क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है आपका, what does a duck do every day, मतलब डक जो होती है एवरी डे क्या करती है, ठीक है, डू, तो वहाँ पर डू नहीं था, क्या करती है, तो इसका आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर देखो, every day duck, every day a duck, ठीक है, ये जो है ना ये वाला, इसकी जगह आप लिखना preening, P R double E N I N G, ठीक है। एक बच्चे की नोटबुक थी ये, उसने रॉन्ग लग रखा है, इसकी जगह लिखना preening, P R double E N I N G, ठीक है। Every day a duck preening its feather, ये तो फैदर ही रहेगा, ठीक है, प्रीनिंग इट्स फैदर, ठीक है। प्रीनिंग की स्पेलिंग आप, मैं बोल रहा हूँ वो लिख लो, इसकी जगह प्रीनिंग आएगा, इसकी जगह मैं आपको दिखा भी देता हूँ।
ये वाला स्पेलिंग लिख लेना, ठीक है, P R double E N I N G, preening, ठीक है, मतलब डक प्रीनिंग करती है एवरीडे। नेक्स्ट जो है सेकंड क्वेश्चन वो है आपका the letters E E and E A, मतलब जो ई ई जिनमें साउंड होता है या फिर ई ए साउंड होता है, ठीक है, उससे जो है आपका ई जो है लॉन्ग बन जाता है, ठीक है। तो ऐसे वर्ड्स आपको लिखना जैसे बी, सी, टी, क्रीम, ठीक है, ऐसे ये तो दे रखे हैं, बाकी और लिखने हैं जो मैंने लिख रखे हैं, jeep, flea, teeth, beak, deer, breach, tree, peel, cheese, ठीक है, seek, freeze, peel, need, seed, feed, knee, ठीक है। तो ये आप फिल कर लीजिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्ड में तो कुछ नहीं है, ओके। तो ये आपके क्वेश्चन आंसर इस पोएम के कंप्लीट है। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद बच्चों।